हेलो स्टूडेंट्स, आ जाओ जल्दी से, आपकी क्लास शुरू हो गई है। के सात बज चुके हैं और हर दिन आप पढ़ते हो शाम को सात बजे कक्षा नौ के NCERT गणित। देखो इधर साइड में सवाल दिख रहा है ना, क्वेश्चन दिख रहा है। आज मैंने एक नया तरीका से लिखा है नीचे ऊपर, जिससे कि साइड में जगह रहे और इधर साइड में हम लोग सोल्यूशन भी कर पाए। चलिए सभी बच्चे अपना जल्दी से नाम कमेंट करिए और अटेंडेंस लगाइए। क्लास को लाइक करके अटेंडेंस लगाइए, मालूम चले कौन कौन जुड़ा है। देखो ब्रिजकांत मिश्रा जी जुड़ चुके हैं, मास्टरमाइंड भी जुड़ चुके हैं भाई, और विवंश रघुवंशी, और कौन है, विकास पाल, नेहा प्रजापति, कामराज जी भी जुड़े हुए हैं, अंकित कुमार शर्मा और S K M music, Ashish Kumar Pal, सभी जुड़ गए हैं बहुत से बच्चे। तो फिर हम लोग क्वेश्चन पे चलते हैं। देखो ये क्लास हर दिन स्टार्ट होती है कब? शाम के सात बजे से। हर दिन शाम को सात बजे से, सिर्फ और सिर्फ संडे को नहीं होती बच्चा, बस ओनली संडे को नहीं होती है। दूसरी बात और सुन लो, अगर कभी-कभी जो वीडियो प्रीमियर किया जाता है आप लोग उसे अनदेखा मत किया करो, बहुत मेहनत से वीडियो बनाया जाता है। तुम लोग सोचते हो यार लाइव नहीं तो मैं वीडियो नहीं देखूंगा, वीडियो नहीं देखूंगा, काहे नहीं देखोगे? उसमें भी तो मेहनत किया जाता है ना, उसमें भी तो आपको समझाया जाता है। नहीं समझ में आप कमेंट करिए, आपको रिप्लाई मिलेगा, लेकिन आप देखिए ज़रूर। किरण मौर्य जी नमस्ते, शिवानी यादव जी नमस्ते, सभी को नमस्ते। आप ये बताइए किरण मौर्य जी, जो दो तीन दिन तक वीडियो प्रीमियर हो रहा था तो आपने कोई भी क्लास नहीं देखा था ना? हम देख रहे थे आपका कोई कमेंट नहीं आ रहा था, यानी जब लाइव आते हैं तभी आप लोग जुड़ते हैं। चलो फिर हाल सवाल पे चलते हैं, बता देना जवाब जो मैंने पूछा है। क्वेश्चन क्या कह रहा है? एबीसी एक समकोण त्रिभुज है। समकोण त्रिभुज मतलब जानते हो, राइट एंगल मतलब समकोण, और त्रिभुज मतलब ट्रायंगल, यानी राइट एंगल ट्रायंगल, जिसमें कोण ए नब्बे है, नाइन्टी डिग्री है, ए बी ए सी के बराबर है, तो फिर कोण बी और कोण सी का मान ज्ञात कीजिए। बहुत ही आसान है, वेरी सिंपल सा है ये, बहुत ही आसान है ना ये। चलो देखो कैसे। आशीष कुमार प्रजापति जी राम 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 राम, कैसे हो? और लड़के बच्चे ठीक है ना? <clears throat> चलिए देखिए, चूंकि ये सीनियर हैं, गुरुजी हैं, इसलिए मैंने ऐसे पूछा, आप लोग के लड़के बच्चे नहीं। चलो देखो, बिल्कुल बहुत अच्छे गुरुजी, वेरी गुड, 45 डिग्री आएगा। देखो कैसे, इधर समझो, चूंकि हमें ए बी ए सी के बराबर दिया है और कोण ए नब्बे दिया है, भाई बहुत ही आसान है, सिंपल सा है, कोण ए नाइन्टी दिया है, तो आप क्या करोगे, सबसे पहले आप लिखोगे दिया है, इधर साइड से सोल्यूशन स्टार्ट होता है, यहाँ से जो दिया है पहले उसको लिखोगे, उसके बाद फिर आगे कुछ करोगे। देखो क्या क्या दिया गया है।
आप लिखो हल या solution, A B equal A C, कोष्टक में रीजन लिखो गिवन, हिंदी मीडियम वाले लिखे दिया है। आ, एक बात और है यहाँ पर, वो कौन सी बात है बच्चा, ध्यान दो। अच्छा शादी नहीं हुई, चलो हो जाएगी। देखो इधर साइड ध्यान दो, ये भुजा बराबर है ए बी, ए सी के बराबर है। आपने ट्रायंगल का बेसिक कॉन्सेप्ट सीखा था, वो क्या था बच्चा? वो ये था कि बराबर भुजाओं के सामने के कोण बराबर होते हैं। तो ए बी के सामने का जो कोण है अपोजिट एंगल सी है और ए सी का अपोजिट एंगल बी है, यानी आप ये भी लिख सकते हो कि angle B equal angle C, लिख सकते हो ना? बोलो यस या नो, लिख सकते हो। रीजन लिखो, बराबर भुजा के सम्मुख कोण, बराबर भुजा के सम्मुख कोण, ये हिंदी मीडियम वाले लिखेंगे, इंग्लिश मीडियम वाले समझ ही रहे हैं क्या लिखना है। Opposite angle of equal side are equal, ऐसे होता है ना कुछ। चलो हिंदी मीडियम में लिखो फिलहाल आप लोग, क्योंकि हमारी क्लास विशेष रूप से हिंदी पे डिपेंड होती है। ये हो गया। अब इसमें क्या कर सकते हो आप, हम सभी जानते हैं कि त्रिभुज के तीनों कोणों का जो योग होता है बच्चा वो 180 अंश होता है। हम यहाँ पे लिख सकते हैं angle A plus angle B plus angle C equal 180। Reason क्या हो जाएगा? रीजन लिखो, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग क्या होगा? लिखो, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 अंश होता है। ठीक है, लिख लो, इतना हो गया। कसम खाए हैं क्या सर के बाद ही करेंगे? सर के बाद मतलब क्या? चलो ठीक है, फिलहाल बहुत अच्छे, बिल्कुल किरण मौर्य ने राइट ट्रांसलेशन लिखा है। Opposite side of a right angle triangle are equal, बिल्कुल opposite side of a right angle triangle are equal. जो अपोजिट एंगल मतलब क्या होता है, उसके विपरीत जो कोण होते हैं बराबर भुजा के, वो बराबर होते हैं। इतना ठीक है। हमें देखो एंगल ए का मान क्या दिया बच्चा, 90 दिया है, ये 90 है। एक बात और यहाँ से सीखो आप लोग, बी जो है वो सी के बराबर है, तो हम एक काम कर सकते हैं, चाहे तो हम बी के जगह पे कोण सी लिख दें और ये सी पहले से ही रहेगा, या फिर दोनों को बी बी कर दें, कुछ भी एक कर सकते हो। तो हम क्या करेंगे, एंगल बी को ऐसे लिख लेंगे और सी की जगह पर भी एंगल बी लिख देंगे। अब बताओ ऐसा काहे कर दिया हमने, इतना बड़ा अन्याय काहे को हुआ?
ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि बी और सी बराबर है तो हम लिख सकते हैं इसको, दोनों की जगह पे बी लिख सकते हैं। बस आ गया आपका आंसर आ गया। अब ये 90 और इसको जोड़ोगे तो 2 और ये बी इक्वल 180, यहाँ से निकालोगे तो टू बी ये एक सौ अस्सी बटा, ओ सॉरी, देखो दो तो इधर आएगा भाग में हो जाएगा, लेकिन पहले आप 90 इधर ले जाओगे तो ये माइनस में हो जाएगा। यहाँ से आप एंगल बी निकालोगे, ये घटाओगे तो 90 आएगा, ये दो इधर जाएगा भाग में हो जाएगा, फाइनल में 45 आएगा। यानी कोण बी का मान कितना आया, कितना आया, एंगल बी की वैल्यू आ गई 45 डिग्री। तो आप इनको क्या लिखोगे भाई, 45 डिग्री। मिस्टर मिथुन सिंह तोमर जी बताओ क्या दिक्कत है। 4.1 चैप्टर देखो बच्चा प्लेलिस्ट में है, प्लेलिस्ट में आप जाके देख लो, या फिर आप एक काम करो नंबर पे मैसेज कर देना, आप ऊपर दिख रहा है वहाँ पे भी आपको मिल सकता है, लेकिन आप प्लेलिस्ट में जाके देखो अच्छा होगा। हो गया क्वेश्चन आपका, बी का मान आ गया, सी का मान भी आ जाएगा। देखो क्यों आ जाएगा, अब नीचे लिखो अतः एंगल सी बराबर 45 डिग्री, भाई बी 45 आया, मैंने लिखा आता है एंगल सी 45 है। कोष्टक में रीजन लिख लो, क्योंकि angle B equal angle C, इसको किसी भी तरह से आप दिखा सकते हो। हो गया ना इतना, नीचे दिख रहा है ना, कोई दिक्कत नहीं ना। दोनों के मान कितने आ गए, 45 चल रहा है, कितने आ गए 45 ना, ठीक है चलें। बहुत क्वालिटी इंटरनेट नहीं चल रहा है आपको ना, धीमा चल रहा है। चलिए ठीक है, लिख लो भाई जल्दी से। अनुपम यादव, किरण मौर्य जी बिल्कुल वेरी गुड, बहुत अच्छे आ रहा है, एकदम मस्त दिख रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए लिख लीजिए, नोट कर लो, फटाफट लिख लो, बहुत ही मस्त दिख रहा है, एकदम क्लियर दिख रहा है। <coughs> चलो तो हो गया। आयुष कुमार जी बिल्कुल बहुत अच्छे बच्चे, वेरी गुड। चलो तो अब <coughs> नेक्स्ट क्वेश्चन, <coughs> ये आपका 7 नंबर क्वेश्चन हो गया। क्वेश्चन नंबर आठवां कर लो तो ये चैप्टर खत्म हो जाए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आठवां लिखो, चलो exercise 7.2 क्वेश्चन नंबर 8, उसके बाद ये 7.2 एंड हो जाएगा, ये खत्म हो जाएगा। चलो मैं इधर साइड क्वेश्चन मिटा रहा हूँ, जो बच्चे सोल्यूशन नहीं लिखे वो लिख लें। अभी जो स्टूडेंट उसका सोल्यूशन नहीं उतार पाए वो उतार लें, चूंकि हमने एक अच्छी व्यवस्था किया है, क्वेश्चन एक साइड आंसर एक साइड, तो हम क्वेश्चन ओनली रेज करेंगे, सोल्यूशन आपके सामने डिस्प्ले पे दिखता ही रहेगा। इसको लिख लेंगे तब उसको मिटाएंगे। चलो चलिए देखो, जो बच्चे नए हैं उनको कॉन्सेप्ट नहीं पता तो उनको दिक्कत होगी, इसलिए आप स्टार्टिंग की क्लास ज़रूर देखिए, नहीं तो ये नहीं समझ पाओगे बी और सी बराबर काहे हो गया। ठीक है, शुरू में मैंने बहुत सारे कॉन्सेप्ट कराए, आप लोग उनको ज़रूर देख लो, तभी मज़ा आएगा। क्वेश्चन नंबर आठवां लिखो। आप लोग क्लास को लाइक करो ना यार, मतलब कहना पड़ता तो अच्छा नहीं रहता है। चलो जल्दी करो। क्वेश्चन नंबर आठवां कह रहा कि दर्शाइए कि, दर्शाइए मतलब सिद्ध कीजिए, ठीक है, प्रूव कीजिए। और क्या करना है, किसी समबाहु त्रिभुज, किसी समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण साठ अंश का होता है। बहुत ही आसान है। आप लोग ये बताओ इसमें से कौन कौन इसको कर लेगा, जल्दी से यस बोलो, हाथ उठाओ फटाफट, हाथ उठाओ। समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण साठ अंश होता है। ये तो बड़ा छोटा सवाल है यार, बच्चा है एकदम, आ जाएगा। किरण मौर्य, रामफूल गौड़, शिवानी यादव, आयुष भाई, आशीष प्रजापति, आपको नहीं आएगा का? बहुत गधा लड़का यार ये। <coughs> कमेंट नहीं आया अभी तक। दो बार काहे लाइक कर रहे हो? दो बार करोगे तो फिर कोई मतलब नहीं निकलेगा, एक के बार होता है। सिखाएं क्या लाइक करना। चलो देखो अगले सवाल पे हम लोग चलते हैं, आठवां पे। देखो बहुत आसान है, बिल्कुल सिंपल है ये। गायत्री प्रसाद चतुर्वेदी जी सभी को आ जाएगा। चलो ठीक है, लेकिन मैं कर देता हूँ चूंकि हमारी जिम्मेदारी, इसलिए मैं बता दे रहा हूँ। तो फिगर मैं इधर साइड बना देता हूँ। ये क्या है देखो, देख लो आप लोग, आएगा तब भी देख लो। ए बी सी, ये एक समबाहु त्रिभुज है। समबाहु का मतलब होता है बच्चा तीनों भुजाएं बराबर हैं। क्या है? तीनों भुजाएं आपस में बराबर हैं। चलो बना लो, हो गया। अब सोल्यूशन स्टार्ट होगा इधर साइड में, सोल्यूशन दूसरी साइड में स्टार्ट होगा। अब मैं इधर साइड क्लियर कर रहा हूँ बोर्ड, आप लोग बस एक क्षण का इंतजार करिए, मतलब कुछ पल का। चलो आप देखो यहाँ पे क्या दिया है भैया, समबाहु त्रिभुज है तो सिंपल सी बात है, तीनों भुजा बराबर होगी। तो आप लिखो सोल्यूशन, यहाँ से स्टार्ट करो। देखो क्या है, देखो ध्यान दो, हल सोल्यूशन यहाँ से स्टार्ट होता है। A B equal A C, A B equal A C equal B C, ये बराबर है, इसमें कुछ कहने की बात ही नहीं है, ब्रैकेट में चाहे लिख दो। क्यों बराबर है? क्योंकि भाई समबाहु त्रिभुज है, ब्रैकेट में रीजन लिख दो, क्या है? समबाहु त्रिभुज है, ब्रैकेट में रीजन लिख दो, समबाहु त्रिभुज है। चलो आगे क्या कर सकते हो, आगे यहाँ पे एक काम और कर सकते हो, वो क्या है, इसके तीनों कोण भी बराबर हैं, angle A equal angle B equal angle C. क्यों बराबर हैं? ब्रैकेट में लिखो, बराबर भुजाओं के सम्मुख कोण बराबर होते हैं, हिंदी में लिख लो, इंग्लिश ट्रांसलेशन बताएंगी किरण मौर्य, बताइए। बराबर भुजाओं के सम्मुख कोण बराबर होते हैं। देखो मैं बता दे रहा हूँ, उधर साइड में मैंने स्टार्टिंग में कॉन्सेप्ट सिखाया था, जो बच्चे देखें उनको कोई दिक्कत नहीं है। देखो भाई ये बराबर भुजा ए बी, ए बी के सामने का जो कोण है वो क्या सी है, है ना, लेकिन मैंने थोड़ा सा इसको उल्टा लिखा है, इसे मैं सीधा भी कर सकता हूँ। तो ए बी का सम्मुख कोण सी है, तो वैसे अगर देखा जाए तो यहाँ पे आप सी लिखो, और अगर ए बी लिख दो तब भी गलत नहीं है। क्यों गलत इसलिए नहीं, चूंकि चाहे दो बराबर चार लिखो या फिर चार बराबर दो लिखो, मतलब तो वही हुआ। लेकिन मैं अगर यहाँ पे प्रूव करूँगा तो उसके अकॉर्डिंग मुझे सीरियल से लिखना है। चलो दिखा देता हूँ सीरियल से। ए बी का सम्मुख कोण सी है, अगर ए सी का सम्मुख कोण देखें तो बी है, तो ए सी का क्या है बच्चा, बी है। और अगर बी सी का सम्मुख कोण देखें मतलब अपोजिट एंगल तो ए है। तो इस तरह से ये बन जाएगा, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, इतना नो प्रॉब्लम। आप देखो हम सभी जानते हैं कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल 180 अंश होता है, तो हम यहाँ लिख सकते हैं angle A plus angle B plus angle C equal 180। इसमें किसी को कोई मुसीबत है तो बता दो। और भाई क्लास को लाइक करो यार, इतने बच्चे जुड़े हैं मतलब कहना पड़े, बहुत गंदी बात है। लाइक करो जल्दी से। चलो देखो ये ठीक है। अब तुम एक काम कर सकते हो, हमें ये बराबर पता है कि ये तीनों कोण आपस में बराबर हैं। क्या है? तीनों आपस में इक्वल हैं, सब इक्वल हैं। तो हम एक काम कर सकते हैं, चाहे तो सबकी जगह पे ए ए कर दें, या सबकी जगह पे बी बी कर दें, या सबकी जगह पे सी सी कर दें। बोलो कर सकते हो ना भाई, सिंपल सी बात है, कर सकते हो। तो मान लो कि हम ये एंगल ए ऐसे लिख लिए और एंगल बी की जगह पे अभी हम एंगल ए लिख दिए, हाँ, और, और एंगल सी की जगह पर भी हम एंगल ए लिख सकते हैं इक्वल 180। बोलो कर सकते हैं कि नहीं? जल्दी बोलो, यस कर सकते हैं ना, कर सकते हैं, सिंपल सी बात है। हाँ, यहाँ पे सिर्फ ए ही नहीं कर सकते, आप कुछ और भी कर सकते हो। चाहो तो आप हर जगह बी बी कर दो, चूंकि तीनों बराबर है ना आपस में। तो इस तरह से हमारा क्या आएगा, थ्री एंगल ए इक्वल 180।
सी। तो इस तरह से भाई साहब अगर ये इधर आएंगे तो ये तीन हो जाएंगे, तो फाइनल में एंगल ए इक्वल सिक्सटी आएगा, यानी कोण ए का मान कितना आएगा, साठ अंश आएगा। चूंकि हम जानते हैं, हम जानते हैं क्या कि तीनों कोण आपस में बराबर हैं, इसलिए क्या हो जाएंगे, angle B equal sixty, angle C equal sixty, मतलब सब इक्वल हो जाएंगे। नीचे दिख रहा है, इधर साइड में लिख सकता हूँ क्या? हाँ लिख सकता हूँ, इधर जगह है तो मैं थोड़ा सा इधर साइड लिख देता हूँ, आप लोग इधर देख लो, ये लो, ठीक है। अब यहाँ आप लिखोगे अतः angle B equal sixty, angle comma लगा के सी इक्वल सिक्सटी, नीचे रीजन लिख देना, चूंकि angle A equal angle B angle C ये बराबर है। नीचे लिख दो इसके बाद में इति सिद्धम या फिर अतः सिद्ध हुआ, इंग्लिश वाले लिख देंगे हैंस प्रूव्ड, हैंस प्रूव्ड, इस प्रकार सिद्ध हुआ। ठीक है, समझ में आ गया ना सभी को? किसी को कोई डाउट है तो बता दो। <laughs> अच्छा चलिए ठीक है, बिल्कुल बहुत अच्छे, वेरी गुड। चलिए ठीक है, आशीष कुमार प्रजापति सर देखो भाई चाय लेके आए हुए हैं, आप लोगों को पीना है तो बताइए, लाइए इन लोग को भी पिला देते हैं, वैसे क्लास तो ख़त्म हो गई है। तो भाई कौन कौन चाय पिएगा चलो बताओ पहले फटाफट, आप लोग में से कौन कौन चाय पीने वाला है जल्दी से बताओ। देखो बहुत बड़ा कप आया, इसमें आधा लीटर चाय है। चलो ठीक है, तो आप लोग क्या कहते हो और आगे? ये आपका चैप्टर खत्म हो गया भाई साहब, सभी लोग पियोगे? अरे यार एक ही तो है, कितना लोग पियोगे? चलो थोड़ा थोड़ा ले लेना, चलो, लेकिन अभी आज नहीं पिलाएंगे क्योंकि आज ना, आज क्लास ओवर हो गई। <coughs> देखो दो क्वेश्चन था, दोनों हो गया। अब कुछ लोग कहेंगे इतनी जल्दी काहे हो जा रहा है, इतनी जल्दी काहे को ख़त्म हो जा रहा है। देखो चाय पीनी चाहिए लेकिन ज़्यादा नहीं पीनी चाहिए, ठीक है। पहले सब लोग पढ़ाई करो, कहते हैं ना पहले बच्चों को चाय नहीं पीनी चाहिए, पढ़ाई करनी चाहिए। अब देखो क्या करोगे, क्लास तो ख़त्म हो गई भाई, ये क्लास हर रोज़ होती है शाम को सात बजे से। ये आपका चैप्टर ख़त्म हो गया, सेवन पॉइंट टू ख़त्म हो गया। कल आपका नया चैप्टर स्टार्ट होगा सेवन पॉइंट थ्री। उसके बाद ये त्रिभुज का चैप्टर भी बहुत जल्दी ख़त्म हो रहा है क्योंकि बहुत कम क्वेश्चन अब बचे हैं, और मैं लगभग दस में से छः सात क्वेश्चन करवा दे रहा हूँ, है ना।
सात क्वेश्चन करवा दे रहा हूँ, लगभग दो तीन क्वेश्चन बच रहे हैं। तो फिर क्या करोगे आप, जो दो तीन क्वेश्चन बच रहे हैं बच्चा उनको खुद से कर लेना। और हाँ, <coughs> जो स्टूडेंट पूरा कोर्स जल्दी से जल्दी एक साथ देखना चाहते हैं, चूँकि यूट्यूब पे तो हर दिन दो तीन क्वेश्चन होता है, कभी-कभी एक ही क्वेश्चन होता है, तो आप प्ले स्टोर से pvrstudy का ऐप डाउनलोड करिए और वहाँ पे प्रीमियम क्लास ज्वाइन कर लीजिए। प्रीमियम क्लास में आपको पूरा कंप्लीट कोर्स एक साथ मिल जाएगा और आप अनलिमिटेड देख पाएंगे। एक ही दिन में आप अपना पूरा कोर्स चाहो तो देख लो, मतलब आपको इकट्ठा सब मिल जाएगा। इस नंबर पे ज्वाइन प्रीमियम class 9th लिख करके मैसेज करिए व्हाट्सएप पे, ठीक है। ज्वाइन प्रीमियम class 9th लिख करके व्हाट्सएप पे क्या करोगे आप लोग, मैसेज करोगे, ठीक है। बंद करें फिर। आज के लिए इतना ही। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। कहाँ पे हम हैं भाई? आशीष चौहान, हमको भी लेकिन चाय के साथ लग एलएजी जा चाहिए, का बोल रहे हो भाई यार तुम, मैं समझ नहीं पा रहा हूँ। चलो ठीक है, फिर बंद करें। हाँ, pvrstudy Allahabad चैनल पे रात के 9 बजे से फिर से लाइव होगा। जो बच्चे बेसिक पढ़ना चाहते हैं जरूर आएंगे रात के 9 बजे से। किस पे? pvrstudy के मुख्य चैनल पर, यानी कि pvrstudy इलाहाबाद चैनल पर। हाँ, संडे को टेस्ट होता है जमीर आसा-, अंसारी जी, हर संडे टेस्ट होता है रात 9 बजे से। एवरी संडे pvrstudy इलाहाबाद चैनल पे टेस्ट होता है, जहां अभी आप जुड़े हो इस पे नहीं होता है। pvrstudy इलाहाबाद चैनल पे टेस्ट होता है एवरी संडे, ठीक है। तो बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी को। आज के लिए इतना ही। आप सभी क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में।